Hello everybody, welcome to chapter 9 जिसका नाम है IF. ये एक बहुत ही बढ़िया पोयम है। अपन देखते हैं क्या क्या है। This is a didactic poem. Didactic का मतलब होता है जो शिक्षा देगी, किसी काम के लिए आपको प्रेरित करेगी, शिक्षा देगी, वो है ये didactic poem. The poet Rudyard Kipling mention certain qualification and conditions. ये एक डिडैक्टिक पोयम है। इसके पोएट हैं रुडयार्ड किपलिंग, जो काफ़ी सारी क्वालिफिकेशंस की बात करते हैं और कंडीशंस की बात करते हैं, परिस्थितियाँ जो जरूरी है, essential for becoming a complete और परफेक्ट मैन। कर परफेक्ट, यहां पर कंप्लीट और परफेक्ट का मतलब होगा बहुत बढ़िया आदमी। Raymond, Raymond a perfect man, बिल्कुल सही, बहुत प्यारा आशीष, बहुत बढ़िया। If summary in English, ये IF की समरी चल रही है इंग्लिश में। A man can become a complete man if he has certain qualifications. एक आदमी सचमुच में आदमी तभी कहलाएगा जब उसके पास में ये सारी क्वालिफिकेशंस है। जैसे आज कोई इंग्लिश पढ़ा रहा है तो उसको क्वालिफाई होना चाहिए एम ए इंग्लिश या पीएचडी, बड़ी क्लास को पढ़ा रहा है तो। मैथमेटिक्स पढ़ा रहा है तो एमएससी इन मैथ्स, क्वालिफिकेशंस है ना। उसी तरह अगर कोई व्यक्ति संसार में अच्छा बनना चाहता है तो उसके पास में ये सारी क्वालिफिकेशंस होना चाहिए। पहली बात, he never loses his cool when others get angry and blame him. कई बार लोग आपसे गुस्सा होंगे और बोलेंगे तुम गलत हो, तुम गलत हो, तुम गलत हो, सारा टिकरा आपके ऊपर फोड़ेंगे, तब आपको आपका कूल, आपा, आपा नहीं खोना है। कीप your cool, मतलब दिमाग को एकदम ठंडा ठंडा रखना है। अगर आप अपना दिमाग ठंडा रख सकते हो जब सब आपको ब्लेम करे, सब आपसे गुस्सा हो, आप कंप्लीट मैन हो, आप सफल हो जाओगे, आप जीवन धन्य कर लोगे। He has consideration for others. देखो अपोस्ट्रॉफी का मार्क है, मतलब उनका अधिकार है। दूसरों के लिए आपके मन में क्या होना चाहिए? कंसीडरेशंस, मतलब उनके प्रति भी आपके मन में सोच होना चाहिए। Consideration for others, doubts but trust himself. दूसरों के प्रति मन में संदेह रख लो, कोई दिक्कत नहीं, पर अपने ऊपर आपको विश्वास होना चाहिए। बहुत शानदार पोयम है, डिडैक्टिक पोयम है। कवि बोलता है कि सुनो, अगर कंप्लीट मैन बनना है तो पहली बात, नेवर लूज your cool. पहली बात याद रखो, नेवर लूज your cool. कभी भी लोग आपके ऊपर ब्लेम करें, एंग्री हो, आपको आपका कूल बना के रखना है। He does not tell lies nor does hate others. झूठ मत बोलो, नफरत मत करो। अब ये बड़ी बात है, पर आप इसको पालन कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है।
He does not boast of his goodness and wisdom. Boast का मतलब होता है शेखी बघारना, बोलते ना अपने मुंह मियां मिट्टू, अपनी तारीफ खुद करना। गुडनेस, अपनी अच्छाई का ढिंडोरा नहीं पीटता। He is neither elated in prosperity. Prosperity मतलब कोई अच्छी चीज होती है तो बहुत ज्यादा ऊपर उड़ता नहीं। Not डिस्प्रेड डिप्रेस्ड इन एडवर्सिटी, सफलता में कूदता नहीं, विफलता में रोता नहीं। सिंपल भाषा में बता रहा हूं। He is tolerant and a patient spectator. Tolerant का मतलब होता है सहनशील, टॉलरेंट, पेशेंट स्पेक्टेटर, धैर्य बना के रखता है। He never loses heart on losing his achievements. बोलते ना दिल छोटा मत करो, हर हार के बाद वो सीखता है पर दिल छोटा नहीं करता। He develops a strong will power, कठोर इच्छा शक्ति को जागृत करता है, मैं जैसा चाहूंगा वैसा करके दिखाऊंगा। He never waste time और his virtue, वो अपना समय बेकार नहीं करता और अपनी भावना को भी खराब नहीं करता। He always lives with his limits, बोलते ना आपकी सीमा को बाहर मत जाओ, तो अपनी सीमा में रहता है, उसको फेरी फेरी भी बोलते हैं, periphery. He is neutral and uniform with his intimates और राइवल्स। समझना, न्यूट्रल मतलब किसी के प्रति अच्छा भी नहीं और किसी के प्रति बुरा भी नहीं, यूनिफॉर्म एक समान रहता है। इंटीमेट्स अच्छे लोगों के साथ, राइवल शत्रु के साथ। कोई उसको मित्र मानेगा, कोई उसको शत्रु मानेगा, पर वो ना किसी को मित्र मानेगा ना किसी को शत्रु मानेगा, वो दोनों के साथ कैसा रहेगा? यूनिफॉर्म, एक समान, एक समान। He is steadfast in his conduct, he is bold and persistent. Conduct में स्टीडफास्ट, उसका जो चरित्र है वो एकदम सही रहेगा। बोल्ड एंड परसिस्टेंट, बोल्ड मतलब साहसी रहेगा और परसिस्टेंट मतलब निरंतर प्रयास करेगा। अब देख लो हिंदी में पूरी बात समझ में आ जाएगी। मनुष्य पूर्व मानव बन सकता है यदि उसके पास कुछ निश्चित योग्यताएं हैं। क्या क्या चाहिए? शील नहीं खोता, मतलब गुस्से में नहीं आता, आपे से बाहर नहीं जाता। दूसरा, रुष्ट हो जाए और उसके ऊपर दोषारोपण करे, वह दूसरे के संशयों पर विचार कराता है परंतु स्वयं पे भरोसा रखता है। ट्रस्ट हिमसेल्फ, डाउट अदर, अपने ऊपर भरोसा, दूसरे के ऊपर संदेह। वह ना तो झूठ बोलता और ना ही घृणा करता है, ना झूठ बोलेगा ना घृणा करेगा। अच्छाई और बुद्धिशीलता का ढिंडोरा, बोस्ट का मतलब एकदम लिटरल भाषा में होता है ढिंडोरा पीटना, ढिंडोरा नहीं पीटता।
ना तो समृद्धि में बहुत खुश होता है और ना ही विपत्ति में हतोत्साहित होता है। सहनशील होता है, धैर्यवान दर्शक होता है, अपनी उपलब्धियों के नष्ट होने पर वो कभी नहीं घबराता, घबराने का नहीं। दृढ़ संकल्प को विकसित करता है। समय और सदाचार, वर्च्यू मतलब सदाचार, सद्भावना, धर्मपरायणता से मुख नहीं मोड़ता है। सीमाओं को परिधि, पेरीफेरी को हिंदी में बोलते हैं परिधि, उसकी सीमा के बेहतर भीतर रहता है। घनिष्ठों और प्रतिद्वंदियों के प्रति एक समान व्यवहार रखता है। Uniform, rival and intimate, intimate मतलब बहुत घनिष्ठ और राइवल मतलब प्रतिद्वंदी। आचरण में अडिग रहता है, आचरण में अडिग रहता है। वह चीर और सतत प्रत्यन वा-, प्रयत्न वाला है, निरंतर प्रयास करते रहता है। वर्ड मीनिंग देख लेना क्या क्या होते हैं। अबाउट का मतलब यहाँ पे होता है नजदीक, ब्लेम का मतलब होता है दोष देना, ट्रस्ट का मतलब विश्वास करना, डाउट का मतलब शक करना, मेक अलाउंस का मतलब होता है किसी चीज के प्रति पहले से सोच विचार करके रखना, निर्णय लेना विचार करके, टायर्ड थक गया, डील वास्ता रखना। ये सब अपने को कहां से मिलता है? M P board solutions dot com. Thank you MP board. Aim यहां पे उद्देश्य, ट्रंप का मतलब होता विजय, याद रखना पोयम में शब्द है ट्रंप। डिजास्टर का मतलब होता है एकदम संकट, आपदा। इम्पोजिशन का मतलब होता है ठगना, आ, बिल्कुल सही, वो भी होता है, आ, वो बोलते हैं दुराचारी भी बोलते हैं उसको, दुष्ट भी बोलते हैं। इम्पोस्टर का मतलब पाखंडी भी होता है। अब देखो ना सर, पाखंडी बोलो, दुराचारी बोलो, ठग बोलो, बात तो एक ही है ना। ट्विस्टेड का मतलब होता तोड़ना मरोड़ना, नेव का मतलब होता विलन, बेकार व्यक्ति, खलनायक। <laughs> देख लो, देख लो, हो गया, हो गया, हो गया। अगले वीडियो में मिलो तो अपन करते हैं क्वेश्चन आंसर। बिल्कुल अब भी, अब भी, अब भी। Thank you so much for watching this video and being live with us.